नमस्कार, मेरा नाम है अंशिता। देश के लिए इससे ज्यादा अफसोस की बात कुछ और नहीं हो सकती कि दुनिया भर में देश का नाम रोशन करने वाले पहलवान आज सड़क पर बैठने को मजबूर हैं। धरने को शुरू हुए चार दिन हो चुके हैं, लेकिन उनकी सुनवाई करने वाला कोई नहीं है। अब क्योंकि ये खिलाड़ी हैं तो इन्होंने हारना नहीं सीखा है, बल्कि डटे रहना सीखा है। इसलिए खिलाड़ियों ने भी कह दिया कि जब तक बृजभूषण सिंह की गिरफ्तारी नहीं होगी, हमारा धरना यूं ही जारी रहेगा। अब खिलाड़ियों की इस चेतावनी को देखकर दिल्ली पुलिस 26 अप्रैल होते ही सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई। आपको याद होगा कि 25 अप्रैल को ही सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी कर जवाब मांगा था। अगले ही दिन दिल्ली पुलिस कोर्ट में हाजिर थी। देखिए कि 25 अप्रैल को खिलाड़ियों को कई राजनेताओं और किसान संगठनों का समर्थन मिला। साथ ही सुप्रीम कोर्ट भी मामले में सुनवाई को राजी हो गया। कोर्ट ने मामले को गंभीर बताया और सुनवाई के लिए 28 अप्रैल की तारीख दे दी। इसके साथ ही खिलाड़ियों ने बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ अपना विरोध प्रदर्शन तेज कर दिया और कह दिया कि जब तक गिरफ्तारी नहीं, जंतर मंतर से वापसी नहीं। पहलवानों के इस तेवर ने दिल्ली पुलिस की टेंशन बढ़ा दी। इसलिए तो 26 अप्रैल को ही, यानी नोटिस जारी होने के अगले ही दिन दिल्ली पुलिस पहुंच गई सुप्रीम कोर्ट। दिल्ली पुलिस ने कोर्ट में कहा कि भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ सात महिला पहलवानों की तरफ से लगाए गए आरोपों पर प्राथमिकी यानी एफआईआर दर्ज करने से पहले प्रारंभिक जांच की जरूरत है। चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति पीएस नरसिम्हा की पीठ को दिल्ली पुलिस की तरफ से पेश हुए सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने बताया कि अगर शीर्ष अदालत को लगता है कि सीधे प्राथमिकी दर्ज की जानी है तो ऐसा किया जा सकता है। हालांकि पुलिस को लगता है कि प्राथमिकी दर्ज करने से पहले कुछ पहलुओं की प्रारंभिक जांच किए जाने की जरूरत है। आपको याद होगा कि 25 अप्रैल को कोर्ट ने इस बात पर नाराजगी जताई थी कि अब तक बीजेपी सांसद के खिलाफ एफआईआर दर्ज क्यों नहीं हुई है। नोटिस जारी कर इसका जवाब मांगा था, जिसके बाद अपने खिलाफ माहौल बनता देख दिल्ली पुलिस बिना देरी किए तुरंत कोर्ट पहुंच गई। वहीं सॉलिसिटर की दलीलों पर सीजेआई ने कहा कि आप जानते हैं मिस्टर सॉलिसिटर, हम तब तक कोई कदम नहीं उठाते जब तक कि हमारे पास कोई मटेरियल ना हो। आपके पास जो भी दस्तावेज हैं 28 अप्रैल तक जमा करें। इस पूरे मामले में एक माइनर इन्वॉल्व है और बहुत गंभीर है। यानी कोर्ट के सामने दिल्ली पुलिस की कोई दलील नहीं चली। कोर्ट ने कह दिया 28 अप्रैल को दस्तावेज के साथ आना, फिर बात करेंगे। पीठ ने कहा कि दिल्ली पुलिस 28 अप्रैल को पहलवानों की याचिका पर सुनवाई के दौरान प्राथमिकी दर्ज करने को लेकर अपने विचार रख सकती। बता दें कि 25 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने मामले में सुनवाई के लिए तारीख दी थी। इसके साथ ही 25 अप्रैल को ही किसानों और राजनीतिक दलों का समर्थन खिलाड़ियों को मिल गया था। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी, पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक, किसान नेता राकेश टिकैत समेत तमाम लोगों ने खिलाड़ियों को अपना समर्थन दिया। प्रियंका गांधी ने ट्वीट कर कहा कि खिलाड़ी देश का मान होते हैं, देश उन पर गर्व क्यों करता है? क्योंकि तमाम मुश्किलों के बावजूद अथक मेहनत और बहुत कुछ सहकर जब वो पदक जीतते हैं तो उनकी जीत में हमारी जीत होती है। देश मुस्कुरा उठता है। महिला खिलाड़ियों की जीत बाकियों से बड़ी होती है। वो देश की संसद के बगल की सड़क पर आंखों में आंसू लिए बैठी हैं। लंबे समय से चल रहे शोषण के खिलाफ उनकी शिकायत कोई सुन नहीं रहा। मजबूत बाजुओं मगर भोले दिल की इन लड़कियों ने यकीन किया जब इनसे सरकार ने कहा कि जांच होगी, मगर जांच नहीं हुई। सजा का प्रश्न ही नहीं उठा। क्या सरकार दोषियों को बचाना चाहती है? किसका दबाव है दिल्ली पुलिस पर? क्यों इसी पुलिस द्वारा विपक्ष के नेताओं पर भारत जोड़ो यात्रा में किसी लड़की का दर्द सुनने पर पूछताछ की जाती है, मगर देश की मान बढ़ाने वाली खिलाड़ियों की गुहार अनसुनी कर दी जाती है? एक पार्टी और उसके नेताओं का घमंड जब आसमान चढ़ जाता है तब ऐसी ही आवाजों को कुचला जाता है। आइए अपनी इन बहनों का साथ दें, ये देश के मान की बात है। आपको याद होगा मार्च 2023 में दिल्ली पुलिस ने राहुल गांधी को नोटिस भेजा था। नोटिस में पुलिस ने पांच सवालों के जवाब मांगे थे और उस पीड़ित लड़की की जानकारी मांगी थी जिसका जिक्र राहुल गांधी ने किया था। उस मामले का जिक्र करते हुए प्रियंका ने दिल्ली पुलिस को आड़े हाथ ले लिया। यानी कुल मिलाकर मामला बढ़ चुका है और सरकार समझ चुकी है कि इस बार खिलाड़ी किसी भी तरह उनकी बातों में नहीं आने वाले। वहीं पहलवानों ने साफ कर दिया कि बीजेपी सांसद की गिरफ्तारी नहीं होने तक ये धरना स्थल से नहीं जाएंगे। इतना ही नहीं, विनेश फोगाट, साक्षी मलिक और बजरंग पूनिया समेत पहलवानों ने आरोप लगाया कि बृजभूषण अब बाहुबल का सहारा ले रहा है और धमकी तथा रिश्वत देकर पीड़ितों को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। विनेश ने दावा किया कि दिल्ली पुलिस ने बृजभूषण शरण सिंह को पीड़ितों के नाम लीक किए हैं। बृजभूषण शरण सिंह हरियाणा कुश्ती संघ के महासचिव राकेश और कोच महावीर प्रसाद विश्नोई का इस्तेमाल उन महिला पहलवानों के परिवारों को डराने धमकाने के लिए कर रहे हैं जिन्होंने प्रमुख के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। पहले ही एफआईआर ना लिखने के आरोपों से जूझ रही दिल्ली पुलिस पर खिलाड़ियों ने एक और आरोप लगा दिया है कि उसने पीड़ितों के नाम लीक कर दिए हैं और अब बृजभूषण पीड़ितों और उनके परिवार को डरा धमकाकर मामले पर मिट्टी डालने की कोशिश कर रहा है। इसके साथ ही खिलाड़ियों का कहना है कि हमने सोचा था कि खेल मंत्रालय हमें न्याय देगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लेकिन हमें न्यायपालिका पर भरोसा है। अगर सुप्रीम कोर्ट इस मामले से जुड़ी हर चीज को अपने अधीन ले लेता है तो हमें यकीन है कि कोई खेल नहीं खेला जाएगा, तभी हम धरना स्थल छोड़ेंगे। विनेश ने आगे कहा कि अगर सिर्फ एक प्राथमिकी दर्ज की जाती है तो हम यहां से नहीं जाएंगे, उसे सलाखों के पीछे डालना होगा। अगर वो बाहर रहेगा तो हम सुरक्षित नहीं रहेंगे, अगर वो खुलेआम घूमेगा तो हम ट्रेनिंग कैसे करेंगे। लोगों के खिलाफ सैकड़ों और हजारों प्राथमिकी दर्ज हैं, लेकिन ये न्याय का सवाल है। जब हमें यकीन हो जाएगा कि हमें बहकाया नहीं जाएगा तो हम विरोध खत्म कर देंगे, नहीं तो हम यहाँ डटे हों। अब खिलाड़ियों के तेवर बता रहे हैं कि इस बार वो न्याय मिलने के बाद ही प्रदर्शन खत्म करेंगे।
तो उसका नतीजा ये हुआ कि कोर्ट का नोटिस जारी करने के अगले ही दिन दिल्ली पुलिस कोर्ट में हाजिर हो गई थी। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।